Hello guys, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम 8 number ke Kanhaji के लिए cap बनाना सीखेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा इजी cap है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ऑल नोटिफिकेशंस पर। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम 4 चेन्स ले लेंगे। पहली चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। दो चेन्स ली हैं मैंने, ये एक सिंगल crosia काउंट होगा। और इसी जो बीच में हमारा स्पेस बन जाएगा उसमें हमें 9 सिंगल crochet और कर लेने हैं। टोटल हमारे 10 सिंगल crochet हो जाएंगे। 9 सिंगल crochet और बना लेंगे सिंपल इसी स्पेस में। तो ये रो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ अपनी। ये देखिए रो मेरी कंप्लीट हो गई है, मैंने स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर लिया इसे। नेक्स्ट रो के लिए एक चेन ली है, उसी स्पेस में एक सिंगल crosia बना लेंगे हम और नेक्स्ट स्पेस में 2 सिंगल crosia. तो हमें 1 2 1 2 करना है। एक चेन में 1 सिंगल crosia, अगली चेन में 2 सिंगल crosia. तो इसी तरह से ये पूरी रो हम कंप्लीट करेंगे। एक चेन में एक सिंगल crosia, दूसरी में 2 सिंगल crosia. ऐसे ही मैंने रो कंप्लीट कर ली है, स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर दिया है। एक चेन लेकर उसी स्पेस में एक सिंगल crosia बना लेंगे। अब 1 1 2 की रो है ये, 1 1, देखिए नेक्स्ट में भी 1 बना रही हूँ मैं। थर्ड में हमें इंक्रीज़ करना है, थर्ड चेन में इंक्रीज़ कर लेंगे, 2 बना लेंगे सिंगल crosia. नेक्स्ट चेन में एक सिंगल crosia, उससे नेक्स्ट में भी एक, उससे थर्ड चेन में 2 सिंगल crosia. इसी तरह से पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए रो मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अब एक चेन लेकर उसी स्पेस में सिंगल crosia बना लिया है मैंने। अब इसमें फोर्थ चेन में इंक्रीज़ करना है। इस रो में हमें फोर्थ चेन में इंक्रीज़ करना है। 3 चेन बना ली है मैंने। फोर्थ में 2 सिंगल क्रोशियाज बना लेंगे और पूरी रो ऐसे ही बना लेंगे, 1 1 1 एंड फोर्थ में इंक्रीज।
तो ये रो मेरी कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद मैंने एक चेन लेकर उसी स्पेस में एक सिंगल crosia बना लिया है। अब हमें इस रो में दो ही सिंगल crosia इंक्रीज करनी है। अब नेक्स्ट चेन में मैं दो बना रही हूँ सिंगल crosia. अब इसके बाद हर चेन में हमें एक एक सिंगल crosia बना लेना है यहाँ तक। यहाँ पर जब आप आओगे, बस इसके सामने हमने इसके सामने बिल्कुल यहाँ पर दो सिंगल crosia बना लेने हैं। फिर आगे हम हर चेन में एक एक सिंगल crosia बनाएंगे। सिर्फ इस रो में दो जगह ही इंक्रीज करना है, बाकी हर चेन में एक एक सिंगल crosia रहेगा। तो ये देखिए मेरी रो कंप्लीट हो चुकी है। अब एक चेन ले लेंगे, उसी स्पेस में सिंगल crosia बना लेंगे। अब मुझे हर चेन में एक एक सिंगल crosia बना लेना है। तो इस तरह से मैं इसकी सेवन रोज़ बनाऊंगी। पांच हमारी पहले बन चुकी हैं, सेवन और बन जाएंगी तो टोटल ट्वेल्व हो जाएंगी। ये देखिए ट्वेल्व रोज़ मेरी बन चुकी हैं। अब मैंने अपना वाइट कलर ऐड कर लिया है यहाँ पर। इस रो में हमें हर चेन में दो दो सिंगल crochet बनाने हैं। मैंने फर्स्ट में दो बना लिए हैं, अब सेकंड में एक बन गया है, एक और बन गया। तो मतलब हर चेन में हमें दो दो सिंगल crochet बना लेने हैं। तो मैंने रो कंप्लीट कर ली है। उसके बाद मैंने ब्लू कलर ले लिया है अपना, सिंगल crochet से इसे ज्वाइन कर लिया है। एक चेन ले लेंगे। अब जो दो दो बनाए थे ना पिछली रो में सिंगल crochet, उसके सेकंड वाले में फ्रंट पोस्ट सिंगल crosia बना लेंगे। हुक को हमें ऐसे लेना है और सिंपल धागा निकालते हुए सिंगल crosia बना लेना है। अब एक चेन ले लेंगे, फिर एक छोड़ देना है बीच में, दूसरे वाले को वैसे ही फ्रंट पोस्ट सिंगल crosia बना लेना है। देखिए ऐसे ही हुक निकालते हुए हमें धागा निकाल लेना है और सिंगल crosia बना लेना है। फिर से देख लेते हैं, एक चेन लेकर एक सिंगल crosia बीच में छोड़कर दूसरे वाले में फ्रंट पोस्ट सिंगल crosia बना लेंगे हम। हुक आगे की तरफ से इंसर्ट करना है। तो ऐसे ही हमें पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है। तो, तो ये देखिए हमारी cap कुछ इस तरह से दिख रही है। जो इसकी चोली और उसके घेरे का लिंक है, घेरा दो पार्ट्स में बनाया है मैंने, तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी सभी का। और मेरे चैनल पर चोली और कैप्स की प्लेलिस्ट भी है, उनका लिंक भी डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप ज़रूर चेक कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा।